नमस्कार दोस्तो राजबार समाज में पूरे भारत में आज लुग कही संगठन है हर कोई अपना संगठन बना रहा है संगठन बनाना ठीक है लेकिन जब समाज की बात आती है तो क्या संगठन के लोग एक जुठ होते हैं आरक्षन का मुद्दा ले लेजिए या कोई भी समाज का मुद्दा होता है तो लोग खड़े नहीं रहते हैं बहुत कम लोग खड़े रहते हैं गिने चुने लोग खड़े रहते हैं तो हमारा समाज आगे कैसे बढ़ेगा पूरे भारत में इतने संगठन है एक साथ आने के कोई पहल नहीं करता है मेरा मानना है कि पूरे संगठन को मिला के एक संगठन हो जो सब पे निगरानी रखे सब काम सब में बार दिया जाए ताकि जो भी समाज का समस्या है आज हमारे समाज बहुत पिछे है अगर समाज को उपर लेके जाना है तो सबी संगठनों को साथ आना चाहिए यह हमारे हिसाब से साथ आना चाहिए आप लोग की क्या रहा है जरूर बताए कि सराजवर समाज के जितने भी संगठने एक मंच में कैसे आएंगे ये आएंगे भी कि नहीं आएंगे क्या हमारे समाज में ऐसे ही हमारा समाज पीछे होता चला जाएगा और कब आएंगे क्या सभी संगठन एक दूसरे संगठन के साथ मिलके काम करना चाहेंगे हो सकता है अगर सभी संगठन के लोग चाहेंगे तो हो सकता है सिप सभी को अपना इगो निकालना पड़ेगा अगर समाज जित चाहेंगे तो अपना इगो निकाल के समाज जित में बात करेंगे तो सभी संगठन एक मन्च पर आके काम कर सकते है तब ही हमारा समाज का विकास हो सकता है आप लोग की क्या राहा है जरूर हमें बताए समाज को किस दिसा में कैसे आगे बढ़ाय जाए संगठनों के माद्यम से क्योंकि संगठन इतनी बनती चली गई है लोगों में दूरियां बहुत आ गई है हर संगठन सुचता है कि हमारे संगठन का नाम हो हर संगठन अपना नाम कमाने के चकर में समाज में दूरिया बनती जा रही है संगठन बहुत से अच्छे काम कर रहे है लेकिन बहुत से संगठन है जो काम कर रहे हैं लेकिन समाज का उसमें भला नहीं हो पा रहा है तो मेरा यही निवेदन है कि जरूर एक मंच पर आए आप लोग जरूर बताए कि कैसे होना चाहिए सभी संगठन के लोगों से अपील करता हूँ कि एक मंच पर आए और राजवर समाज के विकास के में सभी संगठन अपना योगदान दे साधे वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे या ना लगे लेकिन जब तक एक मंच पर राजवर समाज नहीं आएगा तब तो राजवर समाज का विकास नहीं होगा तो अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो मिलते हैं किस अगली वीडियो में जै हिन जै भारत जै माराजा सोल्दो राजबर